नमस्कार दोस्तों, अभी अभी दो मिनट पहले की सबसे बड़ी और मानवता तथा इंसानियत को शर्मसार कर देने वाली खबर सामने आई है। दिल्ली एक बार फिर से शर्मसार हो गई है। पूर्वी दिल्ली के मयूर विहार इलाके में 12 साल की बच्ची के साथ दरिंदगी का मामला सामने आया है। आरोपी को उत्तर प्रदेश के खोडा से पकड़ भी लिया गया है। आइए जानते हैं संपूर्ण जानकारी। पुलिस ने मामले की जानकारी दी है। एक वरिष्ठ पुलिस अधिकारी ने बताया है कि मयूर विहार पुलिस थाने को एक नाबालिग लड़की के यौन उत्पीड़न के संबंध में लाल बहादुर शास्त्री अस्पताल से सूचना मिली थी। फिलहाल बच्ची का अस्पताल में इलाज चल रहा है। अधिकारी ने बताया है कि अस्पताल में पीड़िता के पिता ने आरोप लगाया कि उन्हीं के गांव में रहने वाले एक व्यक्ति ने 12 साल की बेटी के साथ बलात्कार जैसी जो ये क्रूर वो है उसका अंजाम दिया। पुलिस अधिकारी ने कहा कि आईपीसी की धारा तीन सौ छिहत्तर और यौन अपराधों से बच्चों के संरक्षण यानी कि जो पॉक्सो एक्ट है जो कि अभी ही लागू हुआ है उसके अधिनियम की धारा छः के तहत मामला दर्ज किया गया है। आरोपी की पहचान उन्नीस साल के इब्रान के रूप में हुई है, जिसे यूपी के खोडा से पकड़ लिया है। पुलिस ने बताया है कि आरोपी दर्जी की दुकान चलाता है। अब साथियों आपको बता दें कि किस प्रकार से जो वारदात है उसको अंजाम दिया गया। यहाँ पर आपको बताते चले रिपोर्ट के अनुसार पीड़ित बच्ची ने बताया कि 27 सितंबर को वह स्कूल से घर लौटी। जैसे ही खाना खाया, खाना खाकर बैठी, तभी उसकी माँ माँ के फ़ोन पर टेलर के बेटे का फ़ोन आया, जिसने बताया कि कपड़े सिल गए हैं, वह उन्हें आकर ले जाए। माँ ने पीड़िता को छोटी बेटी के साथ जाकर टेलर से कपड़े लाने को कहा। जब छोटी बहन जाने को तैयार नहीं हुई तो बच्ची अकेले घर से निकल गई। वह टेलर के घर पहुंची, जहां एक कमरे में आरोपी और उसका पिता बैठा हुआ था। बच्ची को देखकर आरोपी की नीयत खराब हो गई। उसने उससे कहा कि कपड़े दूसरे कमरे में रखें। वह उसे उसका उस दूसरे कमरे में लेकर गया और वहां उससे रेप किया। आरोपी के चुंगल से किसी तरह भागकर बच्ची अपने घर पहुंची। उसने माता पिता को रोते हुए सारी बात बताई, जिसके बाद परिजनों ने पुलिस से में शिकायत दर्ज कराई। पीड़िता ने बताया कि आरोपी पहले से उस पर गलत नज़र रखता था। कई बार उसने उसे अश्लील वीडियो भी दिखाई, मगर डर की वजह से उसने कभी भी ये बात अपने परिजनों को नहीं बताई। बताइए, अब आप ही बताइए दोस्तों, एक उन्नीस साल का लड़का और एक बारह साल की लड़की जिस पर दोस्तों उसकी नीयत खराब हो गई और अकेले कमरे में ले जाकर उसके साथ रेप जैसी घिनौनी जो कर्म है उसको दोस्तों अंजाम कर दिया। ऐसे लोगों को कैसी सज़ा मिलनी चाहिए कमेंट बॉक्स में बताएं। पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें। धन्यवाद साथियों, जय हिंद।